नमस्कार, आभार, सुस्वागतम। आपका बैंकिंग Unfold चैनल में दिल से स्वागतम। तो बेसिकली ये वीडियो हम लोगों का PIXEL Credit Card से रिलेटेड है, जो HDFC Bank selected users या तो कस्टमर्स को दे रहा है। ये PIXEL Credit Card सिमिलर है येस बैंक का B Y O C credit card से, like build your own credit card, जिसको आप पहले कस्टमाइज वगैरह कर सकते थे, जैसे येस बैंक में सेम सिमिलर उसी का कंसेप्ट को कैरी फॉरवर्ड करते हुए HDFC भी सेम credit card लाया है, जिसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। क्या क्या कर सकते हो नीचे देख सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो, सबसे पहला बेनिफिट है। दूसरा बेनिफिट है अपना billing cycle अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। और तीसरा बेनिफिट है अपने हिसाब से फेवरेट मर्चेंट चूज़ कर सकते हो। फेवरेट मर्चेंट पे आपको एडिशनल cashback देखने को मिलेगा अगर ये credit card यूज़ करते हो तो। कैसे लेना है, सिंपली अप्लाई ऑनलाइन करना है। कहाँ करना है, PayZapp में। PayZapp क्या है, PayZapp HDFC का मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है, जो कि पेमेंट वगैरह करने को लेकर के यूजेज अभी हो रहा है इसका। इंस्टेंट इशुएंस हो जाएगा। अगर आपको बैनर शो हो रहा है ये पर्टिकुलर credit card के से रिलेटेड, सिंपली उसमें अप्लाई करना है, बेसिक डिटेल फिलअप करना है, इंस्टेंट अप्रूव होगा और डिजिटली शो होना शुरू हो जाएगा। डिजिटली जब शो होना शुरू हो जाएगा तो PayZapp को ही यूज़ करके उसको आप एक्टिवेट कर लेना। कार्ड का जो भी कंट्रोल सेटिंग रहेगा उसको चेक कर लेना। और इनकेस अगर इन फ्यूचर आपका कार्ड से ट्रांजेक्शन वगैरह करके जो भी रिवॉर्ड या तो जो भी cashback वगैरह अर्न किए हुए रहे हुए, तो PayZapp को ही यूज़ करके उस पर्टिकुलर रिवॉर्ड वगैरह को रिडीम कर सकोगे। तो ये पूरा PayZapp का यूज़ करके ही ये credit card अप्लाई होगा। कैसे अप्लाई होगा मैं नीचे बता दे रहा हूँ। आप सबसे पहले अप्लाई करने से पहले बेनिफिट्स के बारे में जानना चाहोगे कि क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेगा। जो भी ट्रांजेक्शन या तो जो भी हेवी अमाउंट आपका रहेगा उसको आप स्प्लिट कर सकते हो डिफरेंट पार्ट में। कितने, कितने महीने में आपको पेमेंट करना है उस हिसाब से अपना स्प्लिट कर सकते हो। अगेन उस पर नो कॉस्ट ईएमआई नहीं रहेगा, उसमें कुछ ईएमआई कटेगा। कितना कटेगा मैं नीचे बता दे रहा हूँ उसके बारे में भी। एक परसेंट का फ्यूल सरचार्ज लगेगा जो कि आज की डेट में हर credit card में दिया जा रहा है। पच्चीस परसेंट का Swiggy Dineout आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा इस पर्टिकुलर credit card अगर यूज़ करोगे तो। पाँच परसेंट का cashback मिलेगा इनमें से किसी दो को सिलेक्ट करोगे तो। लाइक इतने सारे जो इसका मर्चेंट दिख रहा है इसमें से किसी दो को आपको सिलेक्ट करना रहेगा। उसी दो मर्चेंट में अगर इस पर्टिकुलर credit card से ट्रांजेक्शन करोगे तो पाँच परसेंट का cashback मिलेगा। और दूसरा है तीन परसेंट का cashback मिलेगा इन तीनों मर्चेंट में किसी एक को अगर आप सेलेक्ट करोगे। अगर मीन्स अगर आप फ्लिपकार्ट सेलेक्ट करते हो तीनों में से तो सिर्फ फ्लिपकार्ट में ही तीन परसेंट का cashback आपको देखने को मिलेगा। बाकी कुछ भी स्पेंड करोगे तो एक परसेंट का cashback देखने को मिलेगा। और आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, ये बताया गया है। पे इन पार्ट के बारे में मैं ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ।
कैसा लगेगा अगर आपका credit card आप पहले से ही आप देख सकते हो। अगर आप बैंकिंग Unfold चेक करोगे तो आपका नाम ऐसे बन करके आएगा, एनएफसी से पावर्ड रहेगा, ऐसा छोटा मोटा कार्ड रहेगा जिसका सीवीवी वगैरह जो भी रहेगा डिजिटली आप चेक कर सकते हो, कार्ड नंबर भी डिजिटली चेक कर सकते हो। ये पसंद नहीं आए तो आप आइस कलर मीन्स इस या इनके हिसाब से आइस है बट मेरे हिसाब से पिंक कलर का है। अगर आप पिंक कलर लेना चाहोगे तो इस कलर इस टाइप में बन करके आएगा डिजिटली। और अगर आप पॉप या ना मेरे हिसाब से ब्लू कलर आप सिलेक्ट करोगे तो इस तरह का बन करके आएगा डिजिटली। मैंने जैसे आपके साथ डिस्कस ऑलरेडी कर दिया cashback का कि क्या क्या cashback मिलेगा क्या क्या नहीं मिलेगा, इसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने बात कर लिया ऊपर में ही। अब ईएमआई के बारे में जैसे कि मैंने डिस्कस किया था कि अगर हेवी अमाउंट रहेगा तो उसको आप स्प्लिट कर सकते हो नंबर ऑफ पार्ट्स में, और पार्ट्स मीन्स मंथ होता है, जितना भी मंथ में आपको पेमेंट वगैरह करना है उस हिसाब से कर सकते हो। जो कि इसके बेनिफिट्स यहाँ पर आप पढ़ सकते हो क्या क्या है, पे इन पार्ट्स वगैरह, ईएमआई का डैशबोर्ड हो जाएगा। ईएमआई का dashboard just like BFL means Bajaj Finserv जो कार्ड रहता है उसके हिसाब से ही आपको दिख, दिख, देखने को मिलेगा। अगर आपने कभी बजाज का कार्ड यूज़ किया हो और अगर कंज्यूमेबल ड्यूरेबल लोन वगैरह कभी लिया होगा तो उसमें भी ईएमआई का जो सीन रहता था सेम ऐसा ही रहता था, कितना अभी तक आपने ईएमआई भर चुका है, कितना बाकी है, सारा उसके डैशबोर्ड में शो करता था, सेम ऐसा ही आपको दिखेगा यहाँ पर। फ्लेक्सिबिलिटी आपने जो मैंने पहले ही से बताया कि इसमें फ्लेक्सिबिलिटी वगैरह कुछ देखने को मिलेगा आपका, लाइक billing cycle वगैरह को लेकर के, तो इसके बारे में रीपेमेंट वगैरह को लेकर के। हंड्रेड परसेंट डिजिटल है, मैंने पहले ही बता दिया। EMI dashboard just like BFL card वगैरह पार्ट्स में डिवाइड करोगे ईएमआई डैशबोर्ड वगैरह मिलेगा। मीन्स एक बेसिक जो रहता है बीएफएल का उसको पूरा यहाँ पर मर्ज करके दे दिया गया है आपको। फुल्ली कंट्रोल कर सकते हो PayZapp के ज़रिए, जो कि मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था। बताया जा रहा है क्यों आपको ने राइट चॉइस दिया है, तो इन सारे को बेनिफिट्स को दिखाते हुए बताया जा रहा है कि ये सारे बेनिफिट्स है जिसके कारण आपको ये राइट चॉइस है। किनको लेना चाहिए किनको नहीं लेना चाहिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि इक्कीस से साठ साल के बीच में आपका होना चाहिए, सैलरीड हो तो पच्चीस हज़ार से या तो उससे ज़्यादा इनकम होना चाहिए, और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो छः लाख या तो उससे ज़्यादा का आईटीआर आपका होना चाहिए, तो आप इस पर्टिकुलर credit card के लिए एलिजिबल हैं। सिलेक्टेड कस्टमर जो है अगर वो अप्लाई करेंगे तो as a pre approved offer उनको दे दिया जा रहा है, और अगर आप सिलेक्टेड कस्टमर नहीं हो ईमेल वगैरह करके ये पर्टिकुलर credit card मंगाना चाह रहे हो तो ये सब कुछ इनकम डॉक्यूमेंट्स है जो कि उनको ईमेल करके बताना होगा। ज्वाइनिंग फीस ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर लिया, एनुअल फीस ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर लिया। वेव ऑफ होगा बीस हज़ार अगर स्पेंड कर लेते हो नब्बे दिनों के अंदर तब, और अगर एनुअल फीस को वेव ऑफ करवाना है तो आपको एक लाख या तो उससे ज़्यादा स्पेंड करना होगा ईयरली। कैसे मिलेगा आप लोगों को, सिंपल PayZapp का एप्लीकेशन यूज़ कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। अगर आपके पास पहले से है तो उसको अपडेट कर लेना है। अपडेट जैसे ही करोगे तो यहाँ पर इस तरह का बैनर बन करके आएगा। बैनर पर सिंपली अप्लाई नाउ पे क्लिक कर लेना है। बेसिक डिटेल भरने को आएगा, बेसिक डिटेल आप भरोगे, ये प्री अप्रूव्ड एक तरह से आप लोगों को जब बैनर बन के आएगा तो समझ लेना प्री अप्रूव्ड है। सिंपल बेसिक डिटेल इंटर कर लेना है। ये credit card जो है ये इंस्टेंट आपके डैशबोर्ड में शो होना शुरू हो जाएगा, और इसी का यूज़ करके मीन्स PayZapp का ही यूज़ करके आप अपना जो भी ट्रांजेक्शन का कंट्रोल वगैरह सेटिंग वगैरह है वहाँ से ही चेंज वगैरह आराम से कर सकते हो।
ना वीडियो में मैंने बताया था कि किसको ये पर्टिकुलर credit card लेना चाहिए और किसको credit card ये नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहला, अगर आपके पास अच्छा अर्निंग वगैरह कर रहे हो, अच्छा सिविल स्कोर है, तो ये पर्टिकुलर credit card को अवॉइड करके आप मिलेनिया या तो मनी बैक प्लस जा सकते हो, अगर HDFC का ही लेना है तो। इसके ऊपर भी बहुत सारे कार्ड है जिसको लग्जरी या तो एक्सक्लूसिव कार्ड वगैरह बोला जाता है, उसके तरफ भी आप जा सकते हो अगर आप बहुत ज़्यादा अर्न या तो आपका बहुत ज़्यादा बिजनेस वगैरह हो रहा है तो। बट अगर आपका बिजनेस नहीं है और आप बहुत ज़्यादा डिस्परेट है कोई भी credit card को लेकर के, कुछ भी मिल जाए अभी के लिए मैं उसको लेने के लिए रेडी हूँ, तो ये आप credit card के लिए आप जा सकते हो। बट अगेन ये सिलेक्टेड यूज़र्स को as a pre approve offer दिया जा रहा है। बट अगर आप सिलेक्टेड कस्टमर या तो यूज़र्स नहीं हो तो उसके लिए आपको भी इसमें भी इनकम डॉक्यूमेंट्स वगैरह देना पड़ेगा, जो कि ईमेल के थ्रू आपको भेजना पड़ेगा और ये पर्टिकुलर credit card के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। प्रोसेस बैंक के जरिए नहीं हो रहा है, पूरा डिजिटल है, ऑनलाइन ही हो रहा है। तो on an average maximum chances वही रखो कि अगर प्री अप्रूव ऑफर आ रहा है तो इसके लिए आप अप्लाई कर लेना, अगर आप डेस्परेट बहुत ज़्यादा हो तो। बट अगर आपके पास जेन्युइन इनकम डॉक्यूमेंट्स है या तो इससे पहले भी कोई credit card वगैरह या आप यूज़ वगैरह कर रहे हो तो कोशिश करो कार्ड टू कार्ड बेसिस पे कोई अच्छा credit card ले लो, अगर H D F C, H D F C का ही लेना है। मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट अभी के डेट में है मिलेनिया, जो कि अनलिमिटेड फाइव परसेंट cashback देता है। अगर फ्लिपकार्ट यूज़ करो चाहे अमेजोन यूज़ करो, उसमें कोई भी सिलेक्ट वगैरह करने का ज़रूरत नहीं रहता है कि आप अमेजोन सेलेक्ट करोगे तो ही पाँच परसेंट मिलेगा या तो फ्लिपकार्ट करोगे तो ही पाँच परसेंट मिलेगा। तो मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट है अभी के डेट में मिलेनिया, जो कि आप जा सकते हो, जिसमें आपको लॉन्च ऑफर एक्सेस वगैरह भी मिल जाएगा। इसमें आपने कहीं भी देखा कि आपको लॉन्च एक्सेस वगैरह का बेनिफिट्स वगैरह देखने को नहीं मिल रहा है। और अगर बहुत मिनिमम चार्ज वाले credit card के ऊपर जाना है जो कि HDFC से रहे तो बेटर है कि मनी बैक प्लस पे चले जाओ। उसका भी ज्वाइनिंग फीस सेम है, एनुअल फीस भी सेम है, बट अगेन इसका जो स्पेंड क्राइटेरिया है बहुत ज़्यादा है। जैसे कि आप एक लाख या तो उससे ज़्यादा स्पेंड करोगे तो ही एनुअल फीस जो है ये वेव ऑफ होगा। बट मनी बैक प्लस के केस में पचास हज़ार या तो उससे ज़्यादा स्पेंड करोगे तो जो भी तो पाँच सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी का जो चार्जेस वगैरह है वो वेव ऑफ हो जाता है मनी बैक प्लस के केस में। मिलेनिया में एक लाख करना पड़ेगा तो जा करके आपका एक हज़ार का जो फीस है वो वेव ऑफ होता है। मैंने अपना जो भी रिव्यू था या तो जो भी ओपिनियन था इस वीडियो के ज़रिए आप लोगों को दे दिया। आप लोगों का क्या रिव्यू है इस पर्टिकुलर credit card से रिलेटेड, क्या आप ये credit card को अप्लाई करना चाहोगे, ये सारे जो भी डाउट है मेरे लिए, मेरे मन में, मैं कोशिश आशा करता हूँ कि आप कमेंट सेक्शन में उसको आप जो भी डाउट है उसको आप क्लियर करोगे कि आप अप्लाई कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ये credit card लेना अच्छा है कि नहीं है। सो जो मेरे मन में डाउट है आप कमेंट सेक्शन के द्वारा उसको रिजॉल्व वगैरह करो। और इसी तरह के नोटिफिकेशन या तो अपडेट के लिए इस पर्टिकुलर चैनल को सपोर्ट वगैरह कर सकते हो। और जैसा आप लोगों का कहना रहेगा तो मैं इस पर्टिकुलर credit card को अप्लाई करके भी दिखा दूंगा कि कैसे अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई नहीं करना है, लुक एंड फील कैसा है अगर अप्लाई करोगे तो। सो आपका रिस्पॉन्स के ऊपर मैं वो वीडियो भी लेकर के आऊँगा इसी चैनल पे। सो आई होप ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा। इसी तरह के नोटिफिकेशन और अपडेट के लिए इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हो। इसी नोट के साथ this is Rajnandan Singh signing off. Thank you.